हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में एम एस वर्ड के टॉप इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। ये फिफ्थ नंबर की सीरीज है। ये सारे क्वेश्चन या तो exam में आए हुए हैं या इनके exam में आने की पूरी पूरी संभावना है। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। What is the maximum scale percentage available in scale drop down box? Drop down box में स्केलिंग के लिए कितना मैक्सिमम परसेंटेज होता है? तो ये होता है टू हंड्रेड परसेंट होता है। जबकि आप इसको जूम के साथ कंफ्यूज मत होइएगा, ये जूम कितना होता है, अगर आप पेज को जूम करना चाहते हैं तो वो मैक्सिमम कितने परसेंट तक होता है, वो मैक्सिमम फाइव हंड्रेड परसेंट तक होता है, ठीक है। और स्केलिंग कितने परसेंट तक हो सकती है, दो हज़ार दो सॉरी टू हंड्रेड परसेंट तक हो सकती है। यहाँ पर हम डिफ़ॉल्ट स्पेलिंग डिफ़ॉल्ट स्केलिंग की बात करते हैं। डिफ़ॉल्ट स्केलिंग कितने परसेंट होती है, हंड्रेड परसेंट होती है। जबकि मिनिमम कितनी होती है, मिनिमम होती है वन परसेंट की होती है, याद रखिएगा ये। और मैक्सिमम कितनी होती है, मैक्सिमम होती है टू हंड्रेड परसेंट तक होती है। जबकि जूम तो होता है फाइव हंड्रेड परसेंट तक। स्केलिंग होती क्या है, जैसे हमारे पास कोई शब्द लिखा है I am winner, आपने लिख दिया I am और विनर, है ना। ये आपने सपोज कर लीजिए कि ये आपने हंड्रेड स्केलिंग पे लिखा हुआ है हंड्रेड, और फिफ्टी के स्केल करेंगे तो ये कैसे लिखा जाएगा, थोड़ा पास है ना, I am, अगर मैं यहाँ पे शायद अच्छे से नहीं हो पा रहा है इतना, पर ये हो जाएगा फिफ्टी परसेंट। अब आपको स्केलिंग समझ में आ गई होगी। और टू हंड्रेड परसेंट की अगर स्केलिंग है तो कुछ आपका ऐसा लिखा जाएगा आई और फिर यहाँ पर एम, इनके बीच में भी दूरी, और फिर ये ऐसा हो जाएगा। तो ये होती है स्केलिंग। स्केलिंग पार्ट किसका होता है, ये होम टैब का पार्ट होता है ना, होम टैब का पार्ट होता है। एम एस वर्ड में जो होम टैब है उसका पार्ट होता है, और इसमें फ़ॉन्ट इफेक्ट का पार्ट होता है। किसका पार्ट होता है, फ़ॉन्ट इफेक्ट का, फ़ॉन्ट इफेक्ट का पार्ट होता है। इसी में आगे स्पेसिंग वगैरह भी आती हैं कि स्पेसिंग कितनी कर सकते हैं या पोजीशन कैसी सेट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब क्वेश्चन है, in a document what is the maximum number of column that can be inserted in M S Word table. ये एक अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एम एस वर्ड के में टेबल में मैक्सिमम कितने नंबर ऑफ कॉलम हम इंसर्ट कर सकते हैं, इसका करेंट करेक्ट आंसर हो जाएगा सिक्सटी थ्री कॉलम हम इंसर्ट कर सकते हैं। ये क्वेश्चन कभी-कभी कंफ्यूज करता है कि एम एस वर्ड टेबल में और एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में डॉक्यूमेंट में एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में कितने कॉलम इंसर्ट हो सकते हैं, फोर्टी फाइव हो सकते हैं मैक्सिमम। जबकि एम एस वर्ड की टेबल में कितने हो सकते हैं, सिक्सटी थ्री होते हैं। जैसे ही टेबल वर्ड याद आएगा आप डायरेक्ट कॉलम की संख्या कितनी लिखेंगे, सिक्सटी थ्री लिखेंगे। अगर यहाँ पे रो पूछते कितने हम इंसर्ट कर सकते हैं, तो रो हम कितनी इंसर्ट कर सकते हैं, thirty two seven six seven है ना, बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ या thirty two thousand seven hundred and sixty seven row हम यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं। और कॉलम कितने कर सकते हैं, सिक्सटी थ्री कर सकते हैं in the table. M S Word table होती कहाँ पे है, अगर आपने इंसर्ट टैब देख लीजिए किसमें होती है, इंसर्ट टैब एम एस वर्ड में एक इंसर्ट टैब होम टैब होती है, इंसर्ट इस तरीके से नौ टैब होती हैं, तो ये एक इंसर्ट टैब होती है। इंसर्ट टैब, इंसर्ट टैब के अंदर आप बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जैसे इलस्ट्रेशन, इलस्ट्रेशन इलस्ट्रेशन ऐड कर सकते हैं, इसके अलावा टेबल ऐड कर सकते हैं, लिंक वगैरह भी आप ऐड कर सकते हैं। तो उसी में क्या आता है, उसी में आप टेबल जहाँ ऐड करते हैं एम एस वर्ड में, वहाँ पर 63 कॉलम्स होते हैं और ये टोटल नंबर ऑफ रो होती हैं बत्तीस हज़ार सात सौ सड़सठ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। A screen element of MS Word that is usually located below the title bar that provide categorized option is menu bar. Sorry, ये क्या है, मेन्यू बार नहीं होगा, मेन्यू बार होगा, है ना, मेन्यू बार। और ये टूल बार या फिर स्टेटस बार या फिर ऑल ऑफ द अबव। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, विच इज़ मेन्यू बार, है ना। जो हमारा क्या है, एम एस वर्ड का एक डॉक्यूमेंट्स है, हमने ये देखा, ये एम एस वर्ड का हमारे पास एक डॉक्यूमेंट है। सबसे ऊपर इन्होंने पहले ही बता दिया है, सबसे ऊपर तो होता है टाइटल बार होता है ना, टाइटल बार। टाइटल बार के नीचे क्या होता है, मेन्यू बार होता है ना, मेन्यू बार होता है। मेन्यू बार में हमारे पास यहाँ पर फिर क्या होता है, रिबन होता है, है ना। तो मेन्यू बार में हमारे पास बहुत सारी टैब अवेलेबल होती हैं, है ना। जैसे क्या है, बहुत सारी टैब का मतलब क्या हो गया, जैसे एक व्यू टैब हो गई, अभी हमने बात की थी इंसर्ट टैब की बात की थी, होम टैब की बात की थी, या फिर रेफरेंस टैब होती है, है ना, रेफरेंस टैब होती है, रिव्यू टैब होती है, इस तरीके की पेज लेआउट होती है, पेज लेआउट होती है। डिज़ाइन टैब भी आ गई है अब, है ना, डिज़ाइन टैब जो पहले लेआउट में ही था उसका पूरा फीचर्स। तो ये सारी हमारी टैब होती हैं बहुत सारी। तो ये जो इनको जो यहाँ पर जो टैब होती है ना, इनको क्या बोलते हैं, मेन्यू बार, या फिर इनको मेन्यू बार भी बोला जाता है, है ना। इसको व्यू टैब और insert tab, home tab, reference tab, इस इन ये जो सारी यहाँ पर अवेलेबल होती हैं, इस पूरे पार्ट को क्या बोला जाता है, मेन्यू बार बोला जाता है। और ऊपर क्या बोला जाता है, इसको टाइटल बार बोला जाता है, और इसको मेन्यू बार बोला जाता है। और नीचे क्या होता है, सबसे नीचे क्या होता है, टास्क बार होता है। और टास्क बार के बार के ऊपर क्या होता है, स्टेटस बार होता है। यहाँ पे टास्क बार होता है और इसके ऊपर क्या होता है, स्टेटस बार होता है। टूल बार यहाँ पर एक लिखा हुआ है, टूल बार। टूल बार क्या होता है, जैसे पर्टिकुलर अभी हमने क्या बात की, स्केलिंग की बात की थी ऊपर, तो स्केलिंग कितने परसेंट तक हो सकती है, 200% तक स्केलिंग हो सकती है। या फिर आपने कभी देखा हो कि वो होता है जहाँ पे आप फ़ॉन्ट साइज डिसाइड करते हैं, 11 लिखा रहता है और यहाँ पर आगे नीचे नीचे आप लेके जाते हैं कर्सर को, तो फिर हम वहाँ पे ड्रॉप डाउन करके 72 तक पहुँच जाते हैं। ऊपर भी जाना चाहते हैं तो हम 8 तक पहुँच जाते हैं। तो ये क्या कहलाता है, ये टूल बार कहलाता है, ये टूल बार कहलाता है, ये भी ऊपर ही होता है, ठीक है। तो आज आपको यहाँ पे मेन्यू बार भी क्लियर हो गया कि यहाँ जहाँ पर टैब होती हैं उनकी ये सारी टैब एम एस एक्सेल में अलग टैब होती हैं, कुछ फार्मूला वगैरह, और टूल बार भी क्लियर हो गया, स्टेटस बार भी और इवन टास्क बार भी हमने यहाँ पर चर्चा कर ली है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका करेक्ट आंसर तो बी ए हो जाएगा, मेन्यू बार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। What is the maximum number of lines you can set for line to drop box. Drop box के लिए आप कितनी लाइन मैक्सिमम सेट कर सकते हैं। यहाँ पर ड्रॉप बॉक्स या ड्रॉप कैप आप समझ लीजिए, ड्रॉप कैप है ना। ड्रॉप कैप होता क्या है, अक्सर करके हमने न्यूज़पेपर में ये चीज़ें देखी हैं, है ना। न्यूज़पेपर में अभी मैं आपको बताती हूँ, जैसे न्यूज़पेपर में कभी देखते हैं इंडिया है ना, India population of India is growing ऐसा कुछ लिखा रहता है, तो इंडिया ऐसा लिख देगा, आई बड़ा लिख देगा और इंडिया ऐसे लिख देगा, है ना। अगर आपने न्यूज़पेपर लिखा देखा है, है ना, ज़रूर देखा होगा। इस तरीके से चीज़ें जो लिखी रहती है ना, आई बड़ा लिख दिया, फिर कभी कभी क्या होता है कि आई ज़्यादा बड़ा नहीं, इतना बड़ा लिख दिया है ना, इंडिया ऐसा। या आई की जगह पे अगर आप कोई और भी चीज़ देखते हैं, जैसे लर्न ही लिख दिया तो लर्न इतना बड़ा लिख दें, L E A R N, तो ये पहला वर्ड जिसका हम बहुत बड़ा सा लिखते हैं ना, ये क्या कहलाता है, ड्रॉप कैप कहलाता है। ये क्या कहलाता है, ड्रॉप कैप कहलाता है। क्या हमारे क्या है, ऐसे ड्रॉप हो रहा है, नीचे की तरफ गिर रहा है। तो यहाँ पर इन्होंने पूछा है कि ड्रॉप कैप के लिए मैक्सिमम कितनी लाइन हम सेट कर सकते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा टेन। मैक्सिमम टेन लाइन का हम ड्रॉप कैप बना सकते हैं, ठीक है। और मिनिमम कितने का बना सकते हैं, क्यों, क्योंकि अगर नॉर्मल लिखना है फिर तो वो नॉर्मल फ़ॉन्ट साइज़ में आ जाएगा। तो मिनिमम अगर ड्रॉप कैप हम सेट कर रहे हैं तो मिनिमम कितने की, जैसे लर्न लिखना है तो L E A R N, तो मिनिमम तीन की, मिनिमम थ्री की, ये है मिनिमम। और मैक्सिमम कितना होता है, मैक्सिमम होता है हमारा टेन का। तो I hope आपको समझ में आया होगा। और ड्रॉप कैप किसके अंतर्गत आता है, इंसर्ट टैब के, इंसर्ट टैब के टेक्स्ट ग्रुप के अंतर्गत आता है। इंसर्ट टैब के टेक्स्ट ग्रुप, वही इंसर्ट ग्रुप टैब जिसके अंदर बहुत सारी चीज़ें होती हैं, हमने अभी डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले। टेबल होता है, लिंक होता है, इलस्ट्रेशन होता है, हेडर एंड फुटर भी होता है इसके अंदर। इंसर्ट टैब के अंदर header and footer, table, link, symbol, ये सारी चीज़ें होती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If you need to go to end of page you have to press. अगर हमें कोई एम एस वर्ड का डॉक्यूमेंट है और उसके हमें एंड में पहुंचना है ना, एम एस वर्ड का डॉक्यूमेंट मतलब एक पेज नहीं बहुत सारे पेजेस होंगे हमारे पास, और उसके हमें एंड में पहुंचना है, एंड में कोई करेक्शन करना है तो हमें क्या, कौन सी की प्रेस करनी पड़ेगी, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एंड की प्रेस करनी पड़ेगी अगर एंड के डॉक्यूमेंट में पहुँचना है। और अगर हम यहाँ एंड पे हैं और हमें यहाँ फर्स्ट डॉक्यूमेंट में पहुँचना है तो हमें क्या इंटर करना पड़ेगा, कंट्रोल प्लस होम इंटर करना पड़ेगा। तो ये इसीलिए क्वेश्चन है क्योंकि कभी ये हो जाए कि ऊपर पहुंचने के लिए, होम पेज पे पहुंचने के लिए कंट्रोल प्लस होम हमें इंटर करना है, तो हो सकता है कि हम कंफ्यूज हो जाएं कि हाँ नीचे पहुंचने के लिए हमें कंट्रोल प्लस इन क्या करना है, प्रेस करना है। नहीं, यहाँ पर नीचे पहुंचने के लिए हमें इन बटन को प्रेस करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। How many columns you can insert in Word document in maximum. Word के डॉक्यूमेंट्स में हम मैक्सिमम कितनी कॉलम इंसर्ट कर सकते हैं, तो ये डॉक्यूमेंट की बात की गई है तो यहाँ पर हम कितने इंसर्ट कर सकते हैं, फोर्टी फाइव। अभी हमने डिस्कस किया था कि अगर हम इसके टेबल में, एम एस वर्ड के टेबल में कितने इंसर्ट कर सकते थे, टेबल में हम सिक्सटी फाइव इंसर्ट कर पा रहे थे, है ना। और रो हमने कितनी इंसर्ट कर सकते थे, Sixty two seven six seven है ना। What is a document outline view? आप preview in a full screen या फिर आप प्रीव्यू विथ मार्जिन या view with a structure of heading at various level. तो आउटलाइन व्यू क्या होता है? View with a structure of heading at various level. Outline का मतलब क्या होता है? एक लिस्टिंग होती है ना, लिस्टिंग होती है आउटलाइन में। तो लिस्टिंग कैसे होगी? डिफरेंट टाइप की हेडिंग्स बना करके तभी तो हम लिस्टिंग कर पाएंगे, है ना। इस तरीके से हम डॉक्यूमेंट की लिस्टिंग कर सकते हैं ना यहाँ पर। तो यहाँ पर एक हेडिंग ही तो बनती है डॉक्यूमेंट की। जो आउटलाइन व्यू होता है वो किस में होता है? व्यू टैब में होता है। अभी हमने थोड़ी देर पहले व्यू टैब की बात की थी, तो व्यू टैब में होता है। व्यू टैब में और भी बहुत सारी बहुत सारे ग्रुप होते हैं। चलिए एक दो का हम नाम देख लेते हैं। जैसे शो एंड हाइड होता है, शो करना है डॉक्यूमेंट को या फिर हाइड किसी लाइन को या किसी पर्टिकुलर वर्ड को हाइड करना है। जूम करने का भी इसी में होता है, व्यू टैब में ही होता है। और विंडोज़ भी यहाँ पर होता है, विंडोज़ होता है एंड मैक्रोज भी। मैक्रोज बहुत इंपॉर्टेंट है, मैक्रोज भी होता है। मैक्रोज क्या होता है? जैसे किसी काम को हमें बार बार करना है एम एस वर्ड पे, हमें लग रहा है कि ये ये कॉलम है या फिर ये पर्टिकुलर चीज़ है जो हमें बार बार लिखनी पड़ रही है, तो हम क्या करते हैं उसके लिए एक शॉर्टकट की खुद ही बना लेते हैं और उस कार्य को उस शॉर्टकट की के माध्यम से दोहराते हैं। तो रिपीटिशन ऑफ वर्क होता है पर्टिकुलर वर्ड जिसके लिए आपने क्या है अपनी ऑन शॉर्टकट की बना रखी है। ये क्या होता है? मैक्रोज होता है। मैक्रोज के क्वेश्चन अक्सर करके exam में पूछे जाते हैं कि मैक्रोज क्या होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Thesaurus tool in MS Word is used for spelling suggestion के लिए, सिनोनिम्स एंड एंटोनिम वर्ड के लिए, करेक्टिंग सेंटेंस के लिए या ग्रामर ऑप्शन के लिए। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स के लिए थिसॉरस का टूल का यूज़ किया जाता है। थिसॉरस का मीनिंग क्या होता है? कोश होता है, जहाँ पर आपको समानार्थी शब्द, समानार्थी शब्द और विलोम शब्द दोनों मिलेंगे, है ना। और इसके लिए शॉर्टकट की भी होती है थिसॉरस के लिए, ये होती है shift plus F seven. Spelling check suggestion किसके लिए होता है? एफ सेवन इसके लिए शॉर्टकट की होती है। सॉरी यहाँ पर एफ टू गलती से लिख गया है, F seven shift plus F seven होती है थिसॉरस के लिए, जबकि स्पेलिंग चेक के लिए एफ सेवन एक शॉर्टकट की होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है a bookmark is an item or location in document that make you identify as a name of future reference. Which of the following task is accomplished by using bookmark? जो बुक मार्क के लिए क्या करना होता है, कैसे हमें डॉक्यूमेंट को फाइंड कर लेते हैं, किसी को हम बुक मार्क करके रखते हैं। To add anchor in web page, to Mark the ending of the paragraph of documents या फिर to quickly jump to specific location in document, to add hyperlink in web pages. तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? C is the correct answer which is to quickly, आसानी से हम जल्दी से jump to specific location of documents. अगर हम जनरली अगर देखें बुक मार्क होता क्या है, तो हमारे पास कोई एक कॉपी रहती है, जैसे हम कभी अमेजॉन वगैरह अगर कहीं से आपने मंगाता, मंगाते होंगे तो बुक उसके साथ साथ में कभी एक रीडिंग बुक के साथ एक आता है, उसके अंदर ऐसे धागा लगा रहता है और ऐसे कुछ लिखा रहता है, ठीक है। हमने कौन सा पेज कितना पढ़ लिया है, उसके अलावा हम क्या करते हैं उस पेज के बीच में इस, इसको डाल करके रख देते हैं और यहाँ से हमें पता होता है, वहाँ पर ऐसे कुछ लगा देते हैं कि यहाँ से कल पढ़ना है हमको। ये तो हो गया जनरली आप हार्ड कॉपी में बुक मार्क करते हैं, लेकिन सॉफ्ट कॉपी में बुक मार्क करने के लिए हमें क्या है कि उस पर्टिकुलर पेज पर हम कुछ कर तो सकते नहीं हैं, तो हम क्या करते हैं कि इंसर्ट टैब में जाते हैं, इंसर्ट टैब में, और वहाँ पर क्या है लिंक आते हैं, लिंक होता है इंसर्ट टैब में। हमने पहले डिस्कस किया है कि वहाँ पर टेबल, लिंक, टेक्स्ट सभी चीज़ें होती हैं। तो लिंक में आप जा करके क्या है बुक मार्क के लिए उस डॉक्यूमेंट में, जैसे मान लीजिए कि यहीं पर है, इस डॉक्यूमेंट को हमने यहाँ तक पढ़ लिया, अब हमें कल क्या है यहाँ से पढ़, यहाँ तक पढ़ लिया था, अब हमें कल यहाँ से पढ़ना है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर कर्सर लेकर के जाएंगे और उस पॉइंट को टू लिख के, जैसे यहाँ पे बुक मार्क लिख करके या क्वेश्चन मार्क ऐसे करके हम वहाँ पर सेव कर देंगे और गो टू में जाकर सेव कर देंगे। और फिर हम नेक्स्ट डे जब जाएंगे ना तो वहाँ पर हम इंसर्ट टैब में लिंक पे जैसे ही ऐड करेंगे तो हमारा कर्सर यहाँ पर आने लग जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं बुक मार्क। यहीं से हमें उस डॉक्यूमेंट के पेज पर हम पहुँच जाएंगे। तो ये होता है बुक मार्क करना। बुक मार्क के लिए शॉर्टकट की भी होती है। अगर हम इंसर्ट में जा करके फिर लिंक में जाके ऐसे बुक मार्क नहीं करना चाहते हैं, इसके लिए शॉर्टकट की भी होती है control plus shift plus F five, ये होती है बुक मार्क के लिए शॉर्टकट की। तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much. I hope आपको ये वीडियो पसंद आए होंगे।